140 की स्पीड तीन मिनट की लिखेंगे। विज्ञापन समाज एवं व्यापार जगत में होने वाले परिवर्तन को प्रदर्शित करने वाला उद्योग है, जो बदलते समय के सांचे में तेज़ी से ढल जाता है। ऐसा भारत में एड गुरु के नाम से विख्यात प्रसून जोशी का मानना है। आज हमारे चारों ओर संचार तंत्र का जाल सा बिछा है। एक ओर हमारे जीवन में पुस्तकें, पत्रिकाएँ, समाचार पत्र जैसे प्रिंट मीडिया के साधनों की भरमार है तो दूसरी ओर हम घर से बाहर तक radio, television, cinema, computer, mobile जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अत्याधुनिक साधनों से घिरे हुए हैं। किंतु यदि हम कहें कि मीडिया के इन सारे साधनों पर सर्वाधिक आधिपत्य विज्ञापन का है तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी, क्योंकि विज्ञापन न केवल इनकी आय का मुख्य स्रोत है, वरन पूरे संचार तंत्र पर अपना गहरा प्रभाव भी छोड़ता है। तभी तो मार्शल मैकलुहन ने इसे बीसवीं सदी का सर्वोत्तम कला विधान की संज्ञा दी है। सचमुच एक छोटा सा विज्ञापन भला क्या नहीं कर सकता। हिट हो जाए तो वह एक सामान्य से उत्पाद को आसमान की बुलंदियों तक पहुँचा सकता है। विज्ञापन की वानगी देखिए, दो बूंद ज़िंदगी की, पोलियो उन्मूलन, जागो रे टाटा चाय, दाग अच्छे हैं सर्फ एक्सल अथवा नो उल्लू बनाएंग, आइडिया मोबाइल जैसे विज्ञापन इतने प्रचलित हुए कि सहज ही लोगों की ज़ुबान पर चढ़ गए। यद्यपि रेडियो या टेलीविज़न के प्रसारण के छोटे से समय अथवा समाचार पत्रों के छोटे से हिस्से के द्वारा विज्ञापनों को अपना उद्देश्य पूरा करना पड़ता है, फिर भी इनमें रचनात्मकता देखते ही बनती है। इसमें दो राय नहीं है कि मैगी, साबुन, शैम्पू, मोबाइल जैसे उत्पादों में वृद्धि का कारण इनके रचनात्मक विज्ञान ही हैं और वर्तमान समय का सच भी यही है कि आज किसी भी उत्पाद के प्रचार प्रसार का सबसे प्रभावशाली माध्यम विज्ञापन ही है। प्रसून जोशी के शब्दों में विज्ञापन का क्षेत्र अति सृजनात्मक है। मैं विज्ञापन लिखने के दौरान तुकबंदी ना कर पूरी कविता की रचना करता हूँ, जैसे उम्मीदों वाली धूप, सनशाइन वाली आशा अथवा हाँ मैं क्रेजी हूँ। एक अच्छा विज्ञापन लोगों के दिल में उतर जाता है और वे ब्रांड से जुड़ जाते हैं। विज्ञापन उपभोक्ताओं को शिक्षित एवं प्रभावित करने के दृष्टिकोण से निर्माताओं, थोक विक्रेताओं और खुदरा विक्रेताओं की ओर से विचारों, उत्पादों एवं सेवाओं से संबंधित संदेशों का अव्यक्तिगत संचार है। यह मुद्रित, ऑडियो अथवा वीडियो रूप में हो सकता है। इसके प्रसारण के लिए समाचार पत्र पत्रों, पत्रिकाओं, रेडियो, टेलीविज़न एवं फ़िल्मों को माध्यम बनाया जाता है। इनके अतिरिक्त पोस्टर्स इत्यादि का प्रयोग भी विज्ञापन के लिए किया जाता है। जूते चप्पल से लेकर स्टॉप।